स्वागत्य आपनों नेशन प्लस न्यूज मां हूँ छो आपने साथे है दल्बगत बारत माता मंदीर ना स्थापन दिवस से संकल दिवस्ती पन उजवनी करायती जेमा जाहिर प्रवचन पन योजायोतु आ कारेक्रमनों दी प्लैगत्य करी उद्गाठन करवम आविवतु जेमा महारुद्र हन्मान सेवा संस्थान ना पूर्शत्तम मुर्जानी डॉक्टर ज इनामदार सहित सहर ना प्रवुद्ध नागरी को उपसित रहा हता। समाजने के गुन्यकार हो कोण दा अने विवाजन करवम आविवतु आपड़े दर वक्ते चवुद आगस्ट अलाग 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 राष्ट्री वक्तावन बोलाई जे पुष्पेंदर कुलुसेस ने बोलाया, हरी शेंकर जेन, विष्णु जेन ने बोलाया, राम DD2 ना एंकर श्री प्रकर श्री वास्तो जेन आपड़े बोलाया जे जे मने श्री राम करे नेक पुस्तक लखी जे जेम आप आज सांपड़ जो के एमा जेक ट्रेन आवे छे चवुद आगस्ट अने एमा कोई उतर दू नाथी, पाकितन ने ट्रेन आवे जे, कोई उतर तो खबर पड़ी के अंदर बद्धाज मरे ला लोगा था, बद्धान असर कापे ला था, आपड़ू आपड़ादी छुपाव मावेलू जे, आपड़ू बहार आवे, अने जनसंक्या, जनसमाज ने खबर पड़े के विभाजना गुनियागार कोण अता, आजे जे विभ प्रकर स्रिवास्तावजिन आजे सांपड़ू, अने गुनेगार कोण से अपड़े खबर पड़े। कौण चे विभाजन ना गुनियागार विशयू पर वक्तविया आप्यू हतू। कारीक्राम रखा गया है, बहुत महत्पून कारीक्राम है, मोधी सरकार ने पिष्टे दो साल से इस दिवस को मनाने का एलान किया है। और इसका मकसद ये है कि हमारे आने वाली पीडियों के मालूम पड़े कि 15 अगस 1947 जो हमारी आजादी का दिन हो आजादी के दिन वो खुशियां लेने के साथ साथ हमारे हजारों लाखों हिंदू भाईयों के लिए पीड़ा भी लेकर आया था। जिन्होंने कभी पाकिस्तान नहीं मागा था, जिन्होंने कभी पाकिस्तान की मांग का समर्थण नहीं किया था, तो भी उने इस विपाज़न की फीड़ा भुगतनी पड़ी। हमें बच्पन से पढ़ाया गया कि हमें आजादी अहिंसा से मिली है लेकिन हमें मालूम होना चाहिए कि जो हमें पढ़ाया गया उसका दूसरा पहलो ये भी है कि हमें जो आजादी मिली है वो चालिस लाखों के पहाड पर हमें आजादी मिली है जो विविशगा जो विभाज केम्पों में बंद करके उन पर आमानवी अत्याचार जो किये गए उसको पूरे यहुदी समाज ने पूरे दुनिया के यहुदी धर्म के समाज ने जो जुड़े लोग थे उसने उस पूरे अत्याचार को किया उनके इंटरिव्यूस रखे और रिकॉर्ड अज भी उनके पूरवज जो अपने पूरवजों के लिए को यहुदी जानना चाता है कि वो किस कैंप में भरती थे उनके उपर क्या द्याचार हिंदुवाजन के बाद हमारे देश में कुछ ऐसी लंबे समय तक ऐसी सरकारे सत्ता में रही जो धर्म निर्पेक्षिता के नाम पर जो अत्या चार जो हिंदूओं पर हुए थे विभाजन की विभीशिका के वज़ा से उन्हें चुपाया गया वो सत्य कभी सामने ही नहीं आ पाया कि जो आज पीड़ी आज मैं दिल्ली शहर में रहता हूं तो उनके पू विभीशिका दिवस्तना के वल मनाया जा रहा है शहरों शहरों मनाया जा रहा है एक बहुत अच्छी पहल बड़ोदा के अंदर भी हुई है और मुझे लगता है कि आने वाली पीडियां वो यह याद रखें किस आजादी खुशिक के साथ एक विभीशिका भी आई थी और हम बांगला देश में ताजा घटनाओं को देखते हैं आज तो हमें मालूम होना चाहिए कि इसके पीछे हमारे उन नेताओं की वी जिम्मेदारी बनती है उनके अंद्धारों की जिम्मेदारी बनती है जो 1947 में जो उन्होंने विभाज में को स्विकार किया था नहरू जी पपूर्वती सरकारों की भी गें जिन्होंने इस देश हैं रह likely हुद्टिह और अगहा। तो इसकी जिम्मेदारी सिर्फ बांगलादेश की सरकार की नहीं है हमारी पूरवती सरकारों की भी है जिन्होंने इस देश का बटवारा होने दिया और उसके बाद उन हंदियों को बे सहरा छोड़ दिया तो यह जब इस तरह के दिवस मनते हैं तो यह UIPD के अंदरे भाव विक्सित होता है कि बांगलादेश का जो हिंदू है या पाकिस्तान का जो हिंदू है वो भी हमारा ही अपना हिंदू है सेक्विलर एडिलोजी को मनने वाले को मैं कैसा देखता हूँ मैंने जो अभी बोला उससे आपको मालू में पढ़ जाता है कि किस तरह से इतिहास को जो दबाया गया उसका प्राइम एक्जामपल है कि इतनी विविशिका हो गई अलग-अलग आकड़े कोई कहता 20 लाग लोग मरे कोई कहता 30 लाग मरे कोई को 40 लाग मरे जब उसकी बात करना इस देश में एक तरह से अपराद माना जाता है हम जब देखतें कि इस दोर में जो साहिती भी लिखा गया उसको भी बैलन्स करने की कोशिश की गई तो ये सेक्विलरिजम ही तो था जिसने इतनी बड़ी तरासदी को जो है हम से चुपाने की कोशिश की क्योंकि हम जब इस इत्यास को पढ़ेंगे तो हमें पूछेंगे सवाल कि अच्छा विबाजन हुआ 40 लाग लोग मरे तो विबाजन करने के गुनेगार कौन थे तो फिर गुनेगार के नाम ढूणेंगे तो गुनेगार के जो नाम आएंगे उन सब के नाम पर इस देश में सड़के हैं उनके नाम पर स्टेडियम्स हैं उनके नाम पर मोहले हैं उनके नाम पर मार्केट्स बने हुए तो उन सब को हमने भारत रतनी भी दे रखा है कुछ को हमने महात्मा की उपादी भी दे रखी है तो यह सब नाम जो खुलेंगे तो यूआ पीड़ी सच जान जाएगी और यह सच ना जान पाए इसी सेकलरिजम की आड़ में इस सच को शुपाने के लिए इतिहास को मिटाने की कोशिश होई है झाल झाल